Hello friends, I am Priya. Welcome to my YouTube channel Fame Priya. I hope आप बहुत अच्छे और खुश होंगे। तो फ्रेंड्स, आ गई हूँ मैं आज आपके लिए कुछ नया लेकर। चारों तरफ फेस्टिवल्स की धूम आने वाली है। बहुत सारे फेस्टिवल्स लाइन टू लाइन है। Festive season is coming up, wedding season is also coming up. तो हमें सबको चाहिए बहुत सारे कपड़े और धूम धमाके वाले offers is continuous going on. तो मैं पीछे कैसे रहती, मैं भी आपके लिए लेकर आई हूँ meesho saree, वो भी 300 की रेंज में। अब इससे अफोर्डेबल और क्या होगा। तो देखिए, मैं लेकर आई हूँ आपके लिए meesho saree. इस साड़ी को मैं आपको फ्रेंड्स स्टाइल करके भी दिखाऊंगी, कैमरा फोकस करके भी एक एक डिटेलिंग दिखाऊंगी। यदि आपको मेरी चॉइस अच्छी लगी तो मैं मीशो का हॉल लेकर आऊँगी। आपको अच्छा लगा, आपको मीशो हॉल मेरा चॉइस पसंद आई तो बताइएगा, comment ज़रूर कीजिएगा। मैं आपके लिए बहुत सारे ह्यूज मीशो काफ़ी सारे आउटफिट्स लेके आऊँगी अच्छे अच्छे ढूंढ कर। तो मैं आपके लिए ढूंढ कर लेकर आई हूँ, देखिए meesho saree. तो अभी मैं आपको इसे, ये इसके साथ एक ब्लाउज़ पीस आया है जो कि मैंने सिलवा लिया है फ्रेंड्स। तो अभी मैं आपको इसकी स्टाइलिंग करके दिखाती हूँ। Let's start the video.
तो फ्रेंड्स, ये है बहुत ही प्यारे ब्राइट फेस्टिव येलो कलर की साड़ी है। इसका बहुत प्यारा कलर है जो कि फेस्टिव में बहुत सुंदर लगता है। ये इस पर मिरर वर्क हो रखा है, पिंक कलर की एम्ब्रॉयडरी है। मैं आपको इसे डे लाइट में दिखा रही हूँ जिससे कि अच्छे से आपको कलर का अंदाज़ा हो जाए। इस तरीके से इस पर ये हल्का हल्का
कपड़े में लाइन स्ट्रक्चर बना हुआ है।
इसके साथ जो पिंक कलर का ब्लाउज़ आया है मैंने सिला लिया है, साड़ी को मैंने रेडी करा लिया है। मुझे ये बहुत अच्छी लग रही थी। और ये इस पर प्रिंट नहीं है, पूरी पूरी एम्ब्रॉयडरी है। इसके जो साड़ी का जो फैब्रिक है उसमें ही कुछ स्ट्रक्चर डिज़ाइन टाइप का बना हुआ है। और ये मैं आपको अंदर डे लाइट में दिखा रही हूँ जो इस पर एम्ब्रॉयडरी का वर्क हो रखा है। जगह जगह फ्लावर टाइप की ये एम्ब्रॉयडरी हो रही है। पूरी साड़ी पर इसी तरीके का वर्क है। साइड में पिंक कलर की स्ट्राइप फैब्रिक लगी हुई है, नीचे से स्कैलोप डिज़ाइन है और मिरर वर्क शाइन कर रहा है। ये पूरा एम्ब्रॉयडरी है जो आपको शो हो रहा है, फुल एम्ब्रॉयडरी वर्क है मिरर के साथ। 300 रुपये में फ्रेंड्स इससे अच्छी साड़ी और क्या मिलेगी जो कि बहुत ही अफोर्डेबल है। अब मैं आपको इसे स्टाइल करके दिखाऊंगी। तो ये मैंने इयररिंग्स चूज़ किए हैं, पिंक और गोल्डन कलर के इयररिंग पहन लिए हैं। मैंने लिपस्टिक लगा रही हूँ, लिपस्टिक लगा रही है। अब मैं पहन रही हूँ चूड़ियाँ। चूड़ियों के बिना तो फ्रेंड्स लुक ही कंप्लीट नहीं हो पाता है साड़ी का।
तो चूड़ियाँ भी पहन ली हैं, रेडी हो गई हूँ। तो देखिए ये है इसका नीचे से लुक, कुछ इस तरीके से इसके घूम आगे आ रहे हैं, नीचे वर्क आ रहा है बॉर्डर साइड में और पल्ले पर इस तरीके से ये डिज़ाइन आ रहा है। देखिए आप, ये है बैक लुक, जगह जगह साड़ी पर ये एम्ब्रॉयडरी बनी हुई है। ये है इसका बैक लुक। इसके साथ मैंने अपना ही ब्लाउज़ स्टाइल किया है जो कि मेरे पास पहले से ही था। साड़ी के ब्लाउज़ को भी मैं आपको स्टाइल करके दिखाऊंगी। इसका जो फैब्रिक है फ्रेंड्स वो ऑर्गेंजा नेट फैब्रिक है। देखिए नज़दीक से कितनी प्यारी इसके अंदर शाइन आ रही है, बहुत प्यारी शाइन है और बहुत ही प्यारा इसका कलर है, थोड़ी सी सी थ्रू है। देखिए आप बताइएगा आपको इसका लुक कैसा लगा। अगर आपको ये साड़ी अच्छी लगी तो मैं और भी साड़ियाँ मंगा के उनका भी हॉल करूँगी और आपको स्टाइलिंग करके दिखाऊँगी। प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी साड़ी। इस तरीके की साड़ी आप कहीं भी पहन सकते हैं, जैसे कि फेस्टिवल बहुत सारे आने वाले हैं तो फेस्टिवल्स में जैसे कि धनतेरस पर, छोटी दिवाली और दुर्गा पूजा में आप इसे आराम से पहन सकते हैं। बहुत सुंदर लगेगी, बहुत ही अप्रोप्रिएट कलर है। आप बालों को बांध भी सकते हैं और ज्वेलरी को अपने अकॉर्डिंग आप स्टाइल कर सकते हैं। इसको आप ऑफिस में भी यूज़ कर सकते हैं। जब फेस्टिवल होते हैं तो उसके आसपास ऑफिस में भी ऐसे कलर अच्छे लगते हैं। ब्लाउज़ को थोड़ा सिंपल रखें। मैंने इसमें एक सिंपल सा नेक पीस लेयर्ड इसके साथ पेयर किया है, क्योंकि फुल डे जब हमें साड़ी पहननी हो तो हल्के ही पीस अच्छे रहते हैं। इस साड़ी को आप जब मैरिज से पहले 2-3 दिन पहले जब बहुत सारी रस्में होती हैं इस पर आप फुल डे इसको आप इजीली पहन सकते हैं। जब पूरे दिन हमें काम भी करना होता है, अच्छा भी दिखना होता है और कुछ भारी भी नहीं पहनना होता, तो इसके लिए पूरी तरह अप्रोप्रिएट है। चाक भात कुआं पूजन में इसे आसानी से पहन सकते हैं, पूरे दिन इसको पहन सकते हैं। दुर्गा पूजा में देखिए इस तरीके से डांडिया कर सकते हैं, गरबा कर सकते हैं। बहुत हल्की है ये, तो बिल्कुल भी इसमें दिक्कत नहीं होती है इसे पहनकर गरबा करने में। और छोटे मोटे फंक्शन में आप इसको पहन सकते हैं, आने जाने में पहन सकते हैं, क्योंकि रास्ते में भारी साड़ी संभालने में दिक्कत रहती है। इसको जो गर्ल्स हैं, लड़कियां हैं, वो भी अपने किसी छोटे मोटे कॉलेज के फंक्शन में अच्छे से स्टाइल कर सकती हैं, क्योंकि उन्हें भी भारी संभालने में दिक्कत रहती है। ये बहुत कंफर्टेबल है। जो भी भारी साड़ियाँ होती हैं वो रखी ही रहती हैं और इस तरीके की साड़ियाँ ज़्यादा यूज़ हो पाती हैं, ज़्यादा कंफर्टेबल होती हैं और ज़्यादा वियरेबल भी होती हैं। देखिए अब मैंने इसकी प्लेट्स बना ली हैं और आराम से मैं डांडिया भी कर सकती हूँ, बहुत कंफर्टेबल है। मुझे पर्सनली साड़ी पर प्लेट्स बनाना ज़्यादा पसंद है। खुले पल्ले में एक हाथ पूरी तरह एंगेज हो जाता है, तो मुझे प्लेट्स वाला ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखिए कितना कंफर्टेबल लुक है। इस साड़ी का प्रोडक्ट कोड और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, यदि आप मंगाना चाहें तो मंगा सकते हैं।
साड़ी 300 रुपये की है। अपनी नेक्स्ट वीडियो में मैं इस साड़ी को अलग अलग ब्लाउज़ के साथ आपको स्टाइल करके दिखाऊंगी। यदि आपको ये साड़ी अच्छी लगी हो, मेरी चॉइस अच्छी लगी हो तो comment ज़रूर कीजिएगा। मैं नेक्स्ट मीशो हॉल ज़रूर बनाऊंगी। ये देखिए, मैंने अब अपने बालों को पीछे जूड़े की तरह से टक कर लिया है और मुझे <laughs> बहुत अच्छा लग रहा है। आपके बाल यदि लंबे तो आप तो अच्छे से जूड़ा बना सकते हैं। यदि आपको ये मेरी स्टाइलिंग वीडियो और मीशो साड़ी मेरी चॉइस पसंद आई हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। एक प्यारा सा comment ज़रूर कीजिएगा, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। मुझे अच्छा लगता है कि आपको मेरे कंटेंट पसंद आ रहा है, मेरी साड़ी स्टाइलिंग पसंद आ रही है। अभी मैं इसी साड़ी को इसके ही ब्लाउज़ के साथ आपको स्टाइल करके दिखाऊंगी। ये देखिए नेक्स्ट लुक। ये फ्रेंड्स, ये जो ब्लाउज़ है ये मेरी मम्मी ने ले लिया है, उनको बहुत पसंद आया। इसका फैब्रिक इस टाइप का है कि आने वाले हल्के सर्दी के सीज़न में आप आराम से पहन सकते हैं, इसमें बिल्कुल भी सर्दी नहीं लगेगी। ये मुझे थोड़ा सा लूज़ आ रहा था तो मैंने एडजस्ट करके पहना, जिससे कि मैं आपको इसका भी लुक दिखा सकूँ। ये साड़ी मुझे तो बहुत अच्छी लगी, आप बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी है। 300 रुपये में कोई भी घाटे का सौदा नहीं है। इसको फ्रेंड्स मैं आफ्टर वॉश नहीं बता पाऊँगी कि ये कैसे इसका कलर वगैरह रहेगा, क्योंकि मैंने इसको वॉश नहीं किया है। तो आफ्टर वॉश भी यदि आप चाहते हैं मैं इसका रिव्यू दूँ तो मैं उसके लिए भी ज़रूर आपको एक वीडियो बनाकर इसका रिव्यू दे दूँगी। अभी फ़िलहाल तो मैं इसको आपको मम्मा स्टाइल में देखिए, मैंने आपको टक करके दिखा रही हूँ कि कैसे कितने कंफर्टेबली मम्मा स्टाइल भी ये रेडी हो गया है। <laughs> तो फ्रेंड्स comment ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त।